बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। खुश रहें, आबाद रहें, जहां भी रहें हैप्पी और हेल्दी रहें। तो मैं हूं इकरा और आप देख रहे हैं Cooking with Rafiya Odho का चैनल। आज मैं आपको आधा कप गेहूं के आटे और दो आलू से बनने वाली बहुत ही टेस्टी और लाजवाब recipe लेकर आई हूं। और जब आप इसे बनाएंगे ना तो आप samosa कचौरी खाना भूल जाएंगे। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, अच्छी लगे लाइक कर दो, साथ ही Cooking with Rafiya Odho को सब्सक्राइब भी कर लें। तो चलें फिर मज़ेदार सी recipe बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हमने आधा कप गेहूं का आटा लिया और इसमें शामिल कर देंगे मैदा चार बड़े चम्मच। अच्छी तरीके से इन सबको मिक्स कर लेंगे। इसको अच्छी तरीके से हमने मिक्स कर लिया। इसमें शामिल कर देंगे थोड़ी सी अजवाइन और नमक शामिल कर देंगे जायके के मुताबिक। इन सबको अच्छी तरीके से दोबारा मिक्स कर लेंगे और आधा मिक्सचर जो है ना हम निकाल के कटोरी में रख देंगे साइड पर, बाद में इसको हम यूज़ करेंगे। तो इस आटे में शामिल कर देंगे थोड़ा सा ऑयल यानी कि एक बड़ा चम्मच, और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। इससे हमारे खस्ता और मज़ेदार सी यह recipe बन के रेडी होगी। इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करते जाएंगे और उसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे, गूंद लेंगे। ना samosa ना कचौरी, एकदम झटपट मज़ेदार सी ये recipe बन के रेडी होती है। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। यहाँ पर हम थोड़ा थोड़ा पानी इसमें ऐड करते जाएंगे और उसको अच्छी तरीके से मिक्स करते जाएंगे। तो अच्छी तरीके से उसको हम हाथों की मदद से गूंद लेंगे। सॉफ्ट डो बनानी है इसकी बिल्कुल। अगर इस स्टेज पे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल पे नहीं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए, कर दीजिए एक छोटा सा प्यारा सा कमेंट। अब इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे और कवर लगाकर साइड पर रखेंगे पाँच मिनट के लिए। अब यहाँ पर दूसरा बोल लेंगे, इसमें शामिल कर देंगे बचा हुआ आटा जो हमने पहले बचा के रखा था। यहाँ पर हमने सात से आठ पत्ते लिए थे पालक के और थोड़ा सा पानी ऐड करके इसकी हमने पेस्ट बना ली थी। इसको हम गूंद लेंगे इस आटे के साथ। अब अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे पालक के पानी को और आटे को, इससे कलर आएगा। और इसमें थोड़ा सा ऑयल शामिल कर देंगे एक छोटा चम्मच। अच्छे तरीके से इसको गूंद लेंगे। तो देखें इस तरीके से आटे को हमने मिक्स कर लिया है। उसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे और उसको भी हम कवर लगाकर साइड पर रखेंगे पाँच मिनट के लिए रेस्ट होने के लिए। तो चलें फिर स्टफिंग रेडी कर लेते हैं। यहाँ पर हमने बॉयल आलू लिए दो मीडियम साइज़ के, इसको हम ग्रेट कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने बारीक वाला ग्रेटर लिया, इसको हम अच्छे तरीके से कद्दूकश कर लेंगे और इसमें शामिल कर देंगे पीस मटर वन फोर्थ कप, ये ऑप्शनल है। और इसमें शामिल कर देंगे सेव निमको वन फोर्थ कप, इससे जायका बहुत ही ज़बरदस्त आएगा। प्याज शामिल कर देंगे एक स्मॉल साइज़ का जिसको हमने चॉप कर लिया था। और इसमें शामिल कर देंगे थोड़ा सा ज़ीरा हाफ टी स्पून, लाल मिर्च शामिल कर देंगे जायके के मुताबिक। और इसमें थोड़ा सा नमक शामिल कर देंगे हाफ टी स्पून जायके के मुताबिक। धनिया का पाउडर शामिल कर देंगे थोड़ा सा, गरम मसाला शामिल कर दिया थोड़ा सा, और इसमें चाट मसाला शामिल कर देंगे एक छोटा चम्मच। अदरक लहसुन की पेस्ट शामिल कर देंगे। अब इसको चटखारेदार बनाने के लिए नींबू का रस शामिल कर देंगे एक बड़ा चम्मच। इससे बहुत ही चटपटी हमारी मज़ेदार स्टफिंग रेडी होगी। इसमें शामिल कर देंगे कैप्सिकम जिसको हमने रफली चॉप कर लिया था, हरी लहसुन शामिल कर देंगे जिसको हमने रफली चॉप कर लिया था। ये ज़रूर ऐड कीजिएगा, इससे flavour बहुत ही ज़बरदस्त आएगा। इसमें हमने हरा धनिया शामिल करके इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया था। अब इस मिक्सचर को रखेंगे साइड पर। यहाँ पर जो आटा हमने गूंद के रखा था इसको काउंटर पर थोड़ा सा स्प्रिंकल कर देंगे खुश्क आटा, और इसको हम गूंद लेंगे आटे को दोबारा ताकि अच्छी तरीके से ये सॉफ्ट सा हमारा डो बन के रेडी हो जाएगा। थोड़ा सा इसमें से डो लेंगे और इसका हम पेड़ा बना लेंगे छोटा सा।
तो यहाँ पर हमने दो पार्ट लेने हैं, ग्रीन और वाइट वाला डो जो कि हमने इक्वल साइज़ का बनाना है। अच्छी तरीके से दोनों के हमने पेड़े बना लिए हैं। अब इसको हम बेल लेंगे बेलन की मदद से, जैसे हम रोटी को बेलते हैं इस तरीके से इसको हम बेल लेंगे। तो बिल्कुल पतली लेयर की तरह हम इसको बेल लेना है। इसको रखेंगे साइड पर। इसी तरीके से हम जो है ना दोनों पेड़ों की एक ही साइज़ हम रखेंगे ताकि अच्छा सा इसका शेप आ जाए। इसको भी बेल लेंगे। इसको हम स्ट्रिप कट्स कर देंगे। इस तरीके से इसको हम बीच में कट कर देंगे। इसकी जो साइडें हैं, जो उसके किनारे हैं, वो हम नहीं काटेंगे, बस बीच में इसको कट कर देना है। इस तरीके से कट करने के बाद इसके ऊपर हम रख देंगे ग्रीन वाला पार्ट। सबसे पहले थोड़ा सा और पानी लगा देंगे ताकि अच्छी तरीके से डो जो है ना चिपक जाए इसके ऊपर। तो यहाँ पर हम रोटी को रख देंगे और उसको इस तरीके से प्रेस कर देंगे। तो मिक्सचर जो हमने बना के रखा था, थोड़ा सा मिक्सचर लेंगे और सारी रोटी के ऊपर इस तरीके से फैला देंगे। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितना मसाला ले रहे हैं। अब इसको इस तरीके से हम रोल कर लेंगे। तो ये बहुत आसान सी recipe आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। झटपट बनती है लेकिन बहुत टेस्टी, बहुत ही मज़ेदार बन के रेडी होते हैं। तो घी के आटे से आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पर इसको हमने रोलेट कर लिया था, थोड़ा सा स्प्रिंकल कर देंगे आटे को और इसको इस तरीके से हम रोलेट करने के बाद इसका हम शेप बना देंगे। तो इसको हमने रिंग शेप दे दिया है, देखें इस तरीके से। तो इस तरीके से सारे हम रिंग बना के तैयार कर लेंगे। तो इस मिक्सचर से हमें जो है ना पाँच से छः दस रिंग बना लेनी है। है ना मज़ेदार सी recipe. तो चलें फिर इनको हम फ्राई करते हैं। तो ऑयल को अच्छी तरीके से हमने गर्म कर लिया था हाई फ्लेम पर, फिर इसके हमने मीडियम फ्लेम कर दिए। सारे रंग इसमें ऐड करते जाएंगे और उसको मीडियम लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे जब तक अच्छी तरीके से दोनों साइड से लाइट गोल्डन ब्राउन और क्रिस्पी सी ना होने लगे। अब इनके हम साइड चेंज कर देंगे ताकि अच्छी तरीके से भी अंदर तक पक जाए। तो ये मज़ेदार सी हमारी recipe डन होने वाली है। तो देखें कितनी क्रिस्पी और कितनी खस्ता बन के रेडी हो चुकी है। इस तरीके से सबको हम निकाल के प्लेट में रखते जाएंगे। अगर आप चाहते हैं और भी मज़ेदार से खस्ता बने तो उसको आप थोड़ा सा फ्राई कीजिएगा मज़ीद। इस तरीके से सारे हमने रिंग फ्राई कर लिए हैं। तो ये हमारी मज़ेदार सी recipe डन हो गई है। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो आप भी ये मज़ेदार सी खस्ता सी recipe ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप इसकी वॉइस सुन सकते हैं कितनी क्रिस्पी कितनी क्रंची बने हैं। तो उसको एंजॉय करें बनाकर। तो इस मज़ेदार सी recipe को ज़रूर शेयर कीजिएगा फैमिली फ्रेंड के साथ। सबसे पहले हम डो तैयार कर लेंगे। मैदा लिया है हमने, उसमें हम नमक डालेंगे वन टेबल स्पून और अजवाइन हमने लिया है। इसको हम अच्छी तरीके से हाथों से मसल लेंगे। हाथों से मसलने से इसका flavour बहुत अच्छा आता है। अब अब इसमें हम ऑयल डालेंगे। क्या हम इसमें अम्मी मक्खन ऐड कर सकते हैं? अगर किसी के पास मक्खन है तो वो कहें हम मक्खन ऐड कर सकते हैं।
हाँ, बिलाशक वो मक्खन भी ऐड कर सकता है, कोई घी इस्तेमाल कर सकता है, लेकिन हम ऑयल डाल रहे हैं और इसको मिक्स करके हाथों से चेक करेंगे, ये मुट्ठी बन गई है तो ये परफेक्ट है। अब थोड़ा थोड़ा पानी नीम गर्म हम इसमें ऐड करेंगे और जैसे हम आटा गूंदते हैं इसको भी इस तरीके से हम गूंद लेंगे, लेकिन ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे।
थोड़ा थोड़ा करके इसकी डो बना लेंगे। ये हमारी डो तैयार हो गई है। 10 से 15 मिनट के लिए इसको कवर करके हम रखेंगे साइड पे।
अब डो हमारा तैयार हो गया। अब आते हैं फिलिंग की तरफ। सबसे पहले हम साबुत मसाले डालेंगे, यानी कि साबुत धनिया वन टेबल स्पून, ज़ीरा वन टेबल स्पून और कश्मीरी लाल मिर्च इसमें डाल देंगे तीन, काजू डालेंगे दस से ग्यारह और इसको हम हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। आप हाई फ्लेम मत करिएगा, इसको हम मीडियम फ्लेम पर स्लाइटली रोस्ट करेंगे हल्का सा। उसके बाद इसको ठंडा कर लेंगे अच्छी तरीके से, फिर इसका हम पाउडर बना लेंगे। तो हमारा मिक्सचर ठंडा हो गया था, अब इसको हम पाउडर बना लेंगे। ये हमारा अच्छी तरीके से पाउडर बन गया है स्पाइसेस का और ये बहुत ही ज़बरदस्त बना है, इसकी खुशबू इतनी ज़बरदस्त थी। अब इसकी हम फिलिंग तैयार करेंगे। आलू लिए थी हमने चार अदद, उसको हमने बॉयल कर लिया था। अब इसमें पैन में हम ऑयल डालेंगे वन फोर्थ कप और इसमें हम साबुत धनिया डालेंगे, वन टेबल स्पून ज़ीरा डालेंगे वन टेबल स्पून और हरी मिर्च को हमने चॉप कर लिया था वो भी इसमें डालेंगे और पीनट्स मटर। अब इसको हम मिक्स करेंगे। उसके बाद हम इसमें हींग डाल देंगे और इसको हम अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और जो हमने आलू बॉयल किए थे वो इसमें हम ऐड कर देंगे और इसको हम अच्छी तरीके से मैश कर लेंगे बिल्कुल। उसके बाद मैश करने के बाद इसमें हम थोड़े से मसाले डालेंगे। अब इसमें हम मसाला डालेंगे जो हमने पीस लिया था। अब इसमें हम लाल मिर्च डालेंगे वन टेबल स्पून, नमक डालेंगे टू टेस्ट और चाट मसाला हम इसमें डाल देंगे वन टीस्पून। सबको अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद इसमें हम फूड कलर ऐड करेंगे, जिसको हम जर्दे का कलर भी कहते हैं। हाफ टी स्पून हम इसमें शामिल कर देंगे और हरा धनिया इसमें चॉप किया हुआ हम इसमें शामिल कर देंगे। सबको अच्छी तरीके से हम मिक्स करेंगे और ये बिल्कुल आसान सी फिलिंग है जो हमारी रेडी होने वाली है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे one tablespoon lemon juice, नींबू का रस इसमें ऐड कर देंगे और इसकी इतनी चटपटी मज़ेदार सी फिलिंग हमारी तैयार हो गई है। अब इसको हम रखेंगे साइड पर जब तक ये ठंडा हो जाए। अगर आपको ये recipe हेल्पफुल लगे तो थम्स अप ज़रूर दीजिएगा। अगर चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको इन चारों में से कौन सी recipe अच्छी लगी। तो ये बिल्कुल न्यू recipe है समोसे की डिज़ाइन की, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ये बहुत ही ज़बरदस्त बनती है, बच्चों को बहुत पसंद आने वाली है। तो अम्मी ने तो ये स्केल वगैरह लिए, इनको ये पट्टियाँ पट्टियाँ बना रही है, पता नहीं क्या करने वाली है, पूछते हैं। तो अम्मी यहाँ पर बैटर बना रही है मैदे से, जो हम समोसों को फोल्ड करेंगे या डिज़ाइन बनाएंगे तो उसमें ये हेल्प करेगा। तो आते हैं देखते हैं अम्मी किस तरीके से डिज़ाइन बना रही है। बहुत ही मज़ेदार सी recipe बनने वाली है, वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो अम्मी ने एक हिस्सा लिया था मेहंदी का और उसको अम्मी ने चार तरफ से कट कर दिया था और उसकी डिज़ाइन बनाने लगी। ये बिल्कुल फ्लावर की तरह बनने वाली है।
आपको दिखने में मुश्किल लगेगा लेकिन है बिल्कुल आसान तरीके से। ये इसके हम किनारे साइड से बंद करते जाएंगे और ये फूल की तरह बन जाएगा। अब दूसरी पट्टी लिए, इसके बीच में हमने थोड़ा सा मैदा लगा लिया है। अब इसको भी हम कट करेंगे चारों तरफ से और जो हमारा मसाला नज़र आ रहा है उसको हम कवर करेंगे ताकि वो भी हमारा बंद हो जाए। अब दोनों किनारे आपस में जोड़ लेंगे और इसके भी साइड बंद करेंगे, बीच में थोड़ा सा मैदा लगा लेंगे और आपस में जोड़ लेंगे और किनारे हम साइड में बंद कर लेंगे।
है ना, बिल्कुल आसान सा ये समोसे की डिज़ाइन बन गई है।
और देखने में इतना प्यारा है। बीच में हम लौंग लगा देंगे साइड ताकि ये हमारा अच्छी तरीके से लॉक हो जाए।
इसी तरीके से अम्मी ने सारे समोसे बना लिए थे। आप इसको फ्रीज़ भी कर सकते हैं। तो आइए इनको फ्राई करते हैं। हमने पहले ऑयल को गर्म कर लिया था, उसके बाद हमने इसकी आंच धीमी कर दी थी। आप इसको धीमी आंच पर फ्राई करना जब तक ये गोल्डन ब्राउन क्रिस्पी ना हो जाए और इनकी हम साइड चेंज करेंगे। सबसे पहले तो हम इसे ये पूछते हैं कि अम्मी ने इनकी आंच धीमी क्यों रखी है समोसों की?
धीमी आंच इस वजह से किया ताकि अंदर तक हमारे समोसे पक जाएं और ये क्रिस्पी बनेंगे, कच्चे नहीं रहेंगे और गोल्डन और बहुत ही मज़े के करारे बनेंगे। ये
ये मज़ेदार से खस्ता samosa हमारा रेडी हो गया है। अब इनको अम्मी थोड़ी डेकोरेशन करेगी, यानी कि कलौंजी के अम्मी ने सीड्स लिए वो अम्मी बीच में डाल रही है, सनफ्लावर की तरह लग रहे हैं ना। तो ये समोसे खुद बोलेंगे, आप इनकी आवाज़ सुने कितने करकरार और क्रिस्पी बने हैं।
आप चटनी के साथ एंजॉय करें रमज़ान में। आइए दूसरी हम recipe स्टार्ट करते हैं।
अब बनाने वाली है अम्मी रिंग samosa. भाई हमारे तो बहुत मज़े अल्हम्दुलिल्लाह, हम तो ये पता नहीं कौन कौन सी अम्मी recipe बनाकर हमें खिलाती है। तो आइए इसकी डो बनाते हैं। अम्मी ने आटा लिया था यहाँ पर, कुकिंग ऑयल इसमें अम्मी ने ऐड कर दिया, नमक डाल दिया था वन टीस्पून और अजवाइन को अम्मी ने हाथों की मदद से क्रश कर लिया था। और इसको हम अच्छी तरीके से मिक्स करने लगे हैं और इसमें हम नीम गर्म पानी डाल देंगे। वन कप आप अपने मुताबिक इसमें पानी ऐड करिएगा, ना ज़्यादा ना कम। तो इसको आप अच्छी तरीके से डो बना लें और इसको हम कवर करके रखेंगे 10 से 15 मिनट के लिए रूम टेम्परेचर पर। तो आइए इसकी हम फिलिंग स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हमने ऑयल डाल दिया था, लहसुन डाल दिया था, इसको हमने कूट लिया था और इसको हम हल्का सा रोस्ट कर देंगे स्लाइटली। और इसके बाद हम इसमें हम ज़ीरा डाल देंगे वन टीस्पून और इसको मिक्स करेंगे अच्छी तरीके से। एक बड़ा साइज़ हमने प्याज लिया था, उसको हमने चॉप कर लिया था। प्याज को लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएंगे अच्छी तरीके से। मिक्स करने के बाद इसमें हम हरी मिर्च डाल देंगे दो, जिसको हमने काट लिया था, और उबले हुए मटर इसमें ऐड कर देंगे हाफ कप। एक कप हमने चिकन लिया था, उसको हमने बॉयल कर लिया था और उसके रेशे रेशे हमने बना लिए थे। इसको हम अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। अब इसमें हम शामिल कर देंगे लाल मिर्च वन टेबल स्पून, धनिया पाउडर वन टेबल स्पून, हल्दी पाउडर वन टीस्पून, गरम मसाला वन टीस्पून इसमें शामिल कर देंगे और नमक डाल देंगे इसमें टू टेस्ट। और इन सबको हम अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और इसमें हम जर्दे का कलर ऐड कर देंगे, यानी कि फूड कलर अगर आपके पास है तो ठीक है, नहीं तो ये ऑप्शनल है। आधा किलो हमने आलू लिया था, उन सबको हमने बॉयल कर लिया था अच्छी तरीके से। फिर उसके बाद हमने उनको ग्रेट कर लिया था। अब ये सब इनको मिक्स करेंगे अच्छी तरीके से।
जब तक कि ये सारे मसाले आपस में मिक्स हो जाए। इसके बाद हमने हरा धनिया चॉप कर लिया था, वो उसमें हम शामिल कर देंगे और इन सबको हम अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। तो ये हमारी मज़ेदार सी स्टफिंग तैयार हो गई है। अब इनकी हम फ्लेम बंद करेंगे और इनको रखेंगे हम साइड पर। तो आइए samosa की डिज़ाइन बनाते हैं। अगर आपको हमारी रेसिपीज़ अच्छी लगती है तो लाइक करें। अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें और कमेंट्स में बताएं कि आपको हमारी रेसिपीज़, इन सब रेसिपीज़ में कौन सी डिज़ाइन अच्छी लगी samosa की। अब अम्मी ने जो आटे से बनाए थे डो के, उनको अम्मी पेड़े की तरह बना लेगी, यानी कि बॉल बना लेगी छोटे छोटे, और इनको अम्मी कवर करके रखेगी दस मिनट के लिए, जब तक ये थोड़ी देर से रेस्ट हो जाए। दस मिनट के बाद अम्मी अब इनका क्या करना है?
अब इसको हम बेल लेंगे अच्छी तरीके से, ना मोटा हो पतला हो, इस तरीके से दरमियाना हमें चाहिए तो हमने बेल लिया है। अब जो साइड से हमारे किनारे बच गए हैं इसको हम काट लेंगे ताकि ये सीधी हमारी पट्टी बन जाए।
और जो हमने स्टफिंग तैयार कर दी थी वो इसमें हमने रख दी है। अब अम्मी इनकी पता नहीं क्या करने जा रही है, इसको कट कर रही है, तो इनकी क्या चौकियाँ बनानी है?
भाई आगे आगे देखें तो होता है क्या, समोसे की डिजाइन बनानी है, ऐसे थोड़ी आसान है समोसे बनाने।
<laughs> हाँ, मतलब आप हमें सस्पेंस में रख रही हैं।
हाँ, खाना तो आसान है। अब देखो, अब जो मैंने पट्टियाँ काटी है, एक जो छोड़ के और जो दूसरी है इसके ऊपर हम रखते जाएंगे इस तरीके से।
बना रखना।
देखो, एक छोड़ के एक के ऊपर रखेंगे इस तरीके से। ये सारी हम इस तरीके से करेंगे। अब ये
खाने में बहुत ही ज़बरदस्त है और जल्दी मज़े की, लेकिन खाना बहुत आसान है, <laughs> बनाना बहुत मुश्किल है।
देखने में भी बहुत मज़े के हैं। हाँ, अब ये रखते जाएं। अब एक तरफ से दूसरे तरफ हम साइड में लेंगे, एक इस तरफ किया था, अब दूसरी इस तरफ हम करेंगे, मतलब उल्टा करना है सारे को इस तरीके से पट्टियों। कि ये हमारी इतनी मज़े की ये डिज़ाइन बनेगी ना।
जाली की तरह जैसे बन जाली हो,
हाँ, जैसे एक पट्टी हमने दाएं तरफ ले ली, फिर हम दोबारा ये बन जाएगी तो फिर बाएं तरफ हम एक पट्टी उठा के इसके ऊपर सारे रखते जाएंगे। तो इस तरीके से सारे हमें इसी तरीके से बनाने हैं, जैसे हमें जाली बनानी होती है ना, तो एक उसके ऊपर फिर दूसरी उसके ऊपर, इस तरीके से बहुत ही आसान है तरीके से बनाएं। लेकिन समोसे तो हम बनाते हैं, लेकिन थोड़े डिज़ाइन वाले बनेंगे तो और भी मज़े के ये बनेंगे। मेहमान आए और डेकोरेशन किया तो बहुत ही मज़े के ये बनेंगे।
आपकी वाह हो जाएगी।
हाँ, तो ये सुगड़ औरतों का काम होता है ना।
<laughs> हम उसमें शामिल हैं।
<laughs> इंशाल्लाह।
<laughs>
अब ये हमारी तैयार हो गई। अब तो इसके ऊपर जो हमने आटा गूंद लिया था ना थोड़ा सा, वो लगा देंगे ताकि अच्छी तरीके से ये हमारे रोल जो है, हाँ, तो ये मसाले बाहर ना आ जाए।
चिपक जाए।
अब ये साइड किनारे बंद कर लिए। अब इसको घुमाते आए, फिर जो आखिरी हमारा कोना बचा इसको भी हम आटा लगा देंगे, इसको दबा के बंद करेंगे।
तो मज़ेदार से हमारा रिंग samosa रेडी हो गया है।
तो
अब ये किनारे हमने जोड़ लिए हैं आपस में।
हाँ बिल्कुल, और हमारे ये दस बारह बन गए थे आराम से।
हाँ।
तो आप इनको फ्रीज भी कर सकते हैं। तो आइए इनको फ्राई करेंगे। ऑयल को हमने गर्म कर लिया था पहले, अब धीमी आंच पे इनको गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएंगे अच्छी तरीके से, जब तक ये क्रिस्पी ना हो जाए। ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और ये बहुत ही क्रिस्पी खस्ता करकरारे हमारे समोसे रेडी हो गए हैं। खाएं केचप के साथ इंजॉय करें। तो इसमें हमने मैदा लिया था ढाई सौ ग्राम। अब इसमें हम नमक डाल देंगे वन टीस्पून और इसमें हम अजवाइन डालेंगे वन टीस्पून, जिसको अम्मी ने हाथों की मदद से क्रश कर लिया था। और देसी घी डालेंगे टू टेबल स्पून। अगर आपके पास घी है तो ऐड करिएगा, अगर नहीं है तो ऑयल ऐड करिएगा। इसको हम अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद स्लाइटली गर्म पानी हमने लिया था। अब इसको नॉर्मली जैसे हम आटा गूंदते हैं उस तरीके से हम आटा गूंद लेंगे और इसको कवर करके रखेंगे थर्टी मिनट्स के लिए। अब आते हैं स्टफिंग तैयार करेंगे इसकी। कुकिंग ऑयल लिया था हमने टू टेबल स्पून, साबुत धनिया डाल देंगे वन टीस्पून और साबुत ज़ीरा डाल देंगे वन टीस्पून। इन सबको हमें अच्छी तरीके से मिक्स करना। इसमें हम फ्रोज़न मटर ऐड कर देंगे या स्वीट कॉर्न उबले हुए वो भी इसमें ऐड कर देंगे, वो फ्रोज़न थे हमारे। हरी मिर्च इसमें ऐड कर देंगे दो और इसको हम अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। इसके बाद हम चाट मसाला इसमें डाल देंगे वन टीस्पून, चिली फ्लेक्स इसमें डाल देंगे वन टीस्पून, नमक डाल देंगे वन टीस्पून are to test. इन सबको हम अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। और हमने आलू को उबाल लिया था पहले ही, वो इसमें हम डाल देंगे। आधा किलो हमारे आलू थे और सबको हम अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक नहीं किया तो भाई कर दीजिए, इतनी मेहनत के बाद एक तो लाइक बनता है और प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए कि आपको हमारी recipe कैसी लगी। अब इसे हम शामिल करने जा रहे हैं लाल मिर्च वन टेबल स्पून और इन सबको हम अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें हम हरा धनिया डाल देंगे जो हमने चॉप किया हुआ था। इस तरीके से हमें सपोर्ट करते रहें और मज़े मज़े की रेसिपीज़ देखते रहें, जुड़े रहें हमारे साथ। तो अभी इसी में हम शामिल कर देंगे आधा नींबू का रस जिसको अम्मी ने काट लिया था आधा, और इन सबको हम मिक्स करेंगे अच्छी तरीके से। तो ये हमारी मज़ेदार सी स्टफिंग तैयार हो गई। इसकी हम आंच बिल्कुल बंद कर देंगे और रखेंगे साइड पर। अब इस समोसों को खूबसूरत बनाने के लिए अम्मी बनाएगी डिज़ाइन समोसे की, जो कि बहुत ज़बरदस्त बनने वाली है और बहुत आसान है। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अम्मी ने एक पेड़ा लिया था और उसको अम्मी ने अच्छी तरीके से बेल लिया था। अब इनको आप स्ट्रिप्स में कट कर रही हैं। अम्मी आप तो बता रही थी कि इनका samosa कब बनाना है, आपने तो इनकी पटिया पटिया बना रही है, ये क्या मसला है इनका?
भाई सब्र का तो फल मीठा होता है ना इस।
हाँ बिल्कुल, वो तो है,
हाँ, तो इस तरीके से हमने दो ये काट ली थी। अब एक उठाएंगे, एक रखेंगे, एक उठाएंगे और रखेंगे। जो दूसरी हमने पट्टियाँ काट ली थी वो बीच में रखेंगे। अब जो उठाई थी वो वापस इसको रखते जाएंगे। और हाँ, जो नीचे पहले से पड़ी थी अब उसको उठाना है हमें।
जाली की तरह बनाना है मतलब।
अब ये दूसरी पट्टी हमने रखी है इसके बीच में और मिलाते जाएंगे।
इसी तरीके से आप बनाती जाएंगी, मतलब सारा वो फिर हमारा मिक्सचर बाहर नहीं निकलेगा, जाली की तरह बन जाएगा।
हाँ, तो इस तरीके से हमारी डिज़ाइन भी बन जाएगी। और देखो कितनी ये हमारी जाली अच्छी तरीके से बन गई है, बिल्कुल आसान है। अब हम कट करेंगे, कोई भी डब्बा लो, कोई भी आपको प्लेट लो, इसको हम किनारे काट लेंगे।
और ये ब्यूटीफुल सी हमारे समोसे की डिज़ाइन बन गई है।
अभी बीच में काट लेंगे, एक हाथ में लेंगे ऐसा और पानी रखेंगे और इसको हाथ की मदद से दबा के फिर इसमें हम जो मस हाँ, इस तरीके से।
स्टफिंग डाल देंगे। तो ये हमारे मज़ेदार samosa बन गए। भाई आप तो रोज़ रोज़ समोसे खाते हैं, आप क्यों ना इनको चेंज किया जाए, क्यों ना इनकी डिज़ाइन बनाई जाए, वो बच्चों को खाने में भी मज़ा आ जाए। तो इनको हम फ्राई करने लगे हैं लो फ्लेम पे। बिल्कुल ऑयल को हमने पहले गर्म कर लिया था, इसके बाद धीमी आंच पर इनको फ्राई करना है जब तक ये अंदर से क्रिस्पी ब्राउन ना हो जाए, ब-, अच्छी तरीके से पक ना जाए। बहुत ही खस्ता कर कर आ रहे हैं हमारे समोसे रेडी हो गए हैं। तो आप इनको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। फिर मिलते हैं एक ज़बरदस्त सी recipe के साथ। तो मुझे और मेरी फैमिली को दुआ में याद कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।